दोस्तों, आप सभी का हमारे चैनल स्टडी रूप एजुकेशन में स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती के लिए हिंदी भाषा के कुछ महत्वपूर्ण MCQ प्रश्नों पर चर्चा करेंगे। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न दिया गया है, का वर्षा जब कृषि सुखाने लोकोक्ति का अर्थ है कार्य करने का समय निश्चित करना, दूसरा है हमेशा कार्य करने का अवसर तलाशना, तीसरा है मौका मिलने पर कार्य करना और चौथा है मौका बीत जाने पर कार्य करना व्यर्थ है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, मौका बीत जाने पर कार्य करना व्यर्थ है। यह इस लोकोक्ति का सही अर्थ है, का वर्षा जब कृषि सुखाने। अगला प्रश्न है, लिखने की रीति को क्या कहते हैं? शैली, वर्ण, वर्तनी, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, वर्तनी। लिखने की रीति को वर्तनी कहते हैं। अगला प्रश्न है, अधिकारी का बहुवचन क्या है? अधिकारी जन, अधिकारियें, अधिकारी वर्ग, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, अधिकारी वर्ग। अधिकारी का बहुवचन होता है अधिकारी वर्ग। अगला प्रश्न है, अतएव को विग्रह कर संधि का प्रकार बताइए। ऑप्शन ए है स्वर संधि, ऑप्शन बी है विसर्ग संधि, ऑप्शन सी है व्यंजन संधि और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी, विसर्ग संधि। अतएव का विग्रह होगा विसर्ग संधि। अगला प्रश्न है, नीचे प्रत्येक वर्ग में दिए गए विकल्पों में देशज का चयन कीजिए। ऑप्शन ए है किसान, ऑप्शन बी है झोपड़ी, ऑप्शन सी है चंद्रिका और ऑप्शन डी है सरिता। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन बी झोपड़ी। ऑप्शनों में झोपड़ी एक प्रकार का देशज शब्द है। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित प्रश्न में चार वाक्य दिए गए हैं, उनमें से एक सही वाक्य का चयन कीजिए। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, किसी काम में असुविधा नहीं होगी। अगला प्रश्न, निम्नलिखित प्रश्न में चार विकल्प दिए गए हैं, इनमें से सही वाक्य का चयन कीजिए। आज रविवार का दिन है, आज रविवार के दिन है, आज रविवार है, आज रविवार दिन है। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी, आज रविवार है। अगला प्रश्न है, प्रथम पद किस समास में संख्यावाची होती है? ऑप्शन ए है द्विगु समास, ऑप्शन बी है द्वंद्व समास, ऑप्शन सी है कर्मधारय और ऑप्शन डी इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए द्विगु समास। द्विगु समास में प्रथम पद संख्यावाची होता है। अगला प्रश्न है, काल के कितने भेद होते हैं? चार, पाँच, तीन और इनमें से कोई नहीं। इसका सही आंसर होगा ऑप्शन सी तीन। काल के तीन भेद होते हैं। अगला प्रश्न है, दामिनी का पर्यायवाची शब्द है विद्युत, बादल, वारिद, वर्षण। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए विद्युत। दामिनी का पर्यायवाची शब्द है विद्युत। अगला प्रश्न है, नीचे प्रत्येक वर्ग में दिए गए विकल्पों में से तद्भव का चयन कीजिए। कपाट, कृषक, कुमार, कोयल। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी कोयल। कोयल एक प्रकार का तद्भव शब्द है।
अगला प्रश्न है, स्वर किसे कहते हैं? स्वर और स्वर वर्णों का मेल, स्वर एवं व्यंजन वर्णों का मेल, ऑप्शन सी है व्यंजन और विसर्ग का मेल और ऑप्शन डी है इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, इनमें से कोई नहीं। अगला प्रश्न है, पुस्तक शब्द में कौन सा लिंग है? स्त्रीलिंग, पुल्लिंग, नपुंसकलिंग, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन ए, स्त्रीलिंग। पुस्तक शब्द में स्त्रीलिंग होता है। अगला प्रश्न है, उल्टी गंगा बहाना मुहावरे का सही अर्थ का चयन कीजिए। ऑप्शन ए है घटना होकर रहना, ऑप्शन बी है घटना पूर्व की सूचना, ऑप्शन सी है अनहोनी होना और ऑप्शन डी है असंभव को संभव करना। तो इसका सही आंसर होगा ऑप्शन डी, असंभव को संभव करना। यह उल्टी गंगा बहाना मुहावरे का सही अर्थ है। और इस वीडियो का आखिरी प्रश्न, क्रिया के जिस रूप से बीते हुए समय से संपन्न होने का पता चले उसे कौन सा काल कहते हैं? वर्तमान काल, भविष्य काल, भूतकाल, इनमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा भूतकाल। भूतकाल से हमें क्रिया के बीते हुए समय के संपन्न होने का पता चलता है। अगर आपको वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और छत्तीसगढ़ शिक्षक भर्ती से जुड़े ऐसे ही और वीडियो पाने के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं।